Hello students, welcome in the online classes of MDN School KALAYAT. As you know, we are on fourth lesson of history of 10th class. आज हम फोर्थ लेसन में प्रारंभिक युद्धोत्तर वर्ष के बारे में पढ़ेंगे। ब्रेटन वुड्स व्यवस्था ने पश्चिमी औद्योगिक राष्ट्रों और जापान के लिए व्यापार तथा आय में वृद्धि के एक अप्रतिम युग का सूत्रपात किया, यानी जापान के व्यापार की में जो आय में वृद्धि हो रही थी उसका अनुमान लगाया। 1950 से 1970 के बीच विश्व व्यापार की विकास दर सालाना 8% से भी ज़्यादा रही। इस दौरान वैश्विक आय में लगभग 5% की दर से वृद्धि हो रही थी। विकास दर भी कमोबेश स्थिर ही थी, उसमें ज़्यादा उतार चढ़ाव नहीं आए। इस दौरान ज़्यादातर समय अधिकांश औद्योगिक देशों में बेरोजगारी औसतन 5% से भी कम ही रही। इन दशकों में तकनीक और उद्यम का विश्वव्यापी प्रसार हुआ। विकासशील देश विकसित औद्योगिक देशों के बराबर पहुँचने की जी तोड़ कोशिश कर रहे थे। विकासशील देश कौन से होते हैं? जिस देश में विकास धीरे धीरे होता है उसको विकासशील देश कहते हैं, और विकसित देश जिस देश में तेज़ी से विकास हो उसको विकसित देश कहते हैं। इसलिए उन्होंने आधुनिक तकनीकी से चलने वाले संयंत्रों और उपकरणों के आयात पर बेहिसाब पूंजी का निवेश किया। किसने? विकासशील देशों ने जो आधुनिक, जो नई तकनीकी के संयंत्र यानी यंत्र, मशीनी उपकरण आए थे, उनका बेहिसाब से पूंजी निवेश खर्च कर दी, यानी निवेश यानी खर्च कर दी। और आइए अब हम, हम उपनिवेश, अनौपनिवेशीकरण और स्वतंत्रता के बारे में पढ़ेंगे। क्या है अनौपनिवेशीकरण? दूसरा विश्व युद्ध खत्म होने के बाद भी दुनिया का एक बहुत बड़ा भाग यूरोपीय औपनिवेशिक शासन के अधीन था। जब द्वितीय विश्व युद्ध खत्म हो गया था तब भी, भी एक दुनिया का बहुत बड़ा हिस्सा यानी यूरोपीय शक्ति के अधीन था। अगले दो दशकों में एशिया और अफ्रीका के ज़्यादातर उपनिवेश स्वतंत्र स्वाधीन राष्ट्र बन चुके थे, लेकिन ये सभी देश गरीबी व संसाधनों की कमी से जूझ रहे थे। किसके कारण? यूरोपीय औपनिवेशिक शक्ति के नियंत्रण के कारण, क्योंकि ये इनके अधीन थे और उनकी अर्थव्यवस्थाएँ और समाज लंबे समय तक चले। औपनिवेशिक शासन के कारण ये अस्त व्यस्त हो चुके थे। आईएमएफ और विश्व बैंक का गठन तो औद्योगिक देशों की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए ही किया गया था। आईएमएफ अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, ये संस्थान भूतपूर्व उपनिवेशों में गरीबी की समस्या और विकास की कमी से निपटने में दक्ष नहीं थे, लेकिन जिस प्रकार यूरोप और जापान ने अपनी अर्थव्यवस्थाओं का पुनर्गठन किया, मतलब क्या है, दोबारा अपनी अर्थव्यवस्था पर क्या है, नियंत्रण पाया और अर्थव्यवस्था को शक्तिशाली बनाया, और उसके कारण ये देश आईएमएफ यानी अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और विश्व बैंक पर बहुत निर्भर भी नहीं थे। इसी कारण पचास के दशक के आखिरी सालों में आकर ब्रेटन वुड्स संस्थान विकासशील देशों पर भी पहले से ज़्यादा ध्यान देने लगे। कौन से? जो विकासशील देश थे, जिसमें धीरे धीरे विकास होता था, क्योंकि ये विकसित देशों से ज़्यादा पिछड़े हुए थे। दुनिया के अल्प विकसित भाग उपनिवेशों के रूप में पश्चिमी साम्राज्यों के अधीन रहे थे। उपनिवेश क्या होता है? उपनिवेश उसे कहते हैं जो गुलाम देश को उपनिवेश कहते हैं। आइए हम उपनिवेश के बारे में क्या है डिटेल से पढ़ेंगे भी। उपनिवेश यानी किसी राज्य के बाहर की उस दूरस्थ बस्ती को कहते हैं जहां उस राज्य की जनता निवास करती है और किसी पूर्ण प्रभुता संपन्न राज्य के लोगों के अन्य देशों की सीमा में जाकर बसने के लिए जो स्थान है और इस शब्द का प्रयोग होता है किसका? उपनिवेश का, जो किसी अन्य देश की सीमा में जाकर बसने के स्थान के लिए भी इस शब्द का प्रयोग होता है। किसका? उपनिवेश का। और इस अर्थ में अधिकतर यूरोपीय देशों के उपनिवेश है लंदन में स्थित हैं। आइए हमने उपनिवेश के बारे में विस्तार से पढ़ा। और क्या है, विडंबना यह थी कि नवस्वाधीन राष्ट्रों के रूप में भी अपनी जनता को गरीबी और पिछड़ेपन के गर्त से बाहर निकालने के लिए उन्हें ऐसे अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों की मदद लेनी पड़ी जिन पर भूतपूर्व औपनिवेशिक शक्तियों का ही वर्चस्व था। मतलब कहने का अर्थ है जो नए राष्ट्रों का निर्माण हुआ था, जो स्वतंत्र हुए थे, उन्होंने क्या है, जो पहले से औपनिवेशिक शक्तियों का वर्चस्व था यानी उनका बोलबाला था, उनसे ही मदद लेनी पड़ी। औपनिवेशीकरण के बहुत साल बीत जाने के बाद भी बहुत सारे नवस्वाधीन राष्ट्रों को अर्थव्यवस्थाओं पर भूतपूर्व औपनिवेशिक शक्तियों का ही नियंत्रण बना बना हुआ था। मतलब जो स्वतंत्र तो हो चुके थे, लेकिन उनकी अर्थव्यवस्थाओं पर किसका, औपनिवेशिक शक्तियों का ही नियंत्रण बना हुआ था। जो देश ब्रिटेन और फ्रांस के उपनिवेश रह चुके थे, यानी ब्रिटेन और फ्रांस के गुलाम रह चुके थे, जहाँ कभी उनका राजनीतिक प्रभुत्व रह चुका है, वहाँ के महत्वपूर्ण संसाधनों जैसे खनिज संपदा और ज़मीन पर अभी भी ब्रिटिश और फ्रांसीसी कंपनियों का ही नियंत्रण था और वे इस नियंत्रण को छोड़ने के लिए किसी भी कीमत पर तैयार नहीं थी। कहने का अर्थ है वो नाम नाम के तो स्वतंत्र हो चुके थे और क्या है, और जो उनकी आर्थिक व्यवस्था थी उस पर अभी भी औपनिवेशिक शक्ति का ही नियंत्रण था। कई बार अमेरिका जैसे अन्य शक्तिशाली देशों की बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ भी विकासशील देशों के प्राकृतिक संसाधनों का बहुत कम कीमत पर दोहन करने लगी। दूसरी ओर ज़्यादातर विकासशील देशों को पचास और साठ के दशक में पश्चिमी अर्थव्यवस्थाओं की तेज़ी से प्रगति से कोई लाभ नहीं हुआ। क्या है, जो विकासशील देश थे और जब क्या है पचास साठ दशक के बाद क्या है अर्थव्यवस्था में तेज़ी से प्रगति आई, फिर भी क्या है विकासशील देशों को इतना लाभ नहीं हुआ, क्योंकि उनकी आर्थिक स्थिति कमज़ोर थी, क्योंकि उनके पास इतना धन पैसा नहीं था कि भाई वो नई प्रगति का लाभ उठा सकें, जो नई नई तकनीक है और उपकरणों का लाभ उठा सके। इस समस्या को देखते हुए देखते हुए उन्होंने एक नई अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक प्रणाली के लिए आवाज़ उठाई और समूह जी सतहत्तर के रूप में संगठित किया गया। जी सतहत्तर क्या है भाई, इसमें जो जी सतहत्तर दिया गया है यह विश्व के सतहत्तर विकासशील देशों का एक संगठन था, उसको क्या कहते हैं, जी सतहत्तर, जो विकासशील देश थे। एन आई ई ओ से उनका आशय एक ऐसी व्यवस्था से है जिसमें उन्हें अपने संसाधनों पर सही मायनों में नियंत्रण मिल सके, जिसमें उन्हें विकास के लिए अधिक सहायता मिले और कच्चे माल के सही दाम मिले और अपने तैयार मालों को विकसित देशों के बाज़ारों में बेचने के लिए बेहतर पहुँचे। कहने का अर्थ है जो विकासशील देशों के लिए और जी सतहत्तर का एक संगठन बनाया था, जो संगठित किया गया था एन आई ओ से, उनका ऐसे एक ऐसी व्यवस्था थी जिसमें हमारे संसाधन हैं उनके मायनों पर क्या है नियंत्रण मिल सके और उनके जो विकास था, उनके विकास में अधिक से अधिक क्या है, सहायता मिल सके। और जो उनके पास जो कच्चा माल था उसके क्या है, कच्चे माल के भी सही दाम मिल सके। और अपने जो तैयार माल है, जो कच्चे, पहले जो उनको कच्चे माल के दाम सही मिलेंगे तो क्या है, अपने तैयार माल को भी विकसित देशों की के बाज़ारों में बेचने के लिए बेहतर पहुंच मिले। मतलब क्या है, जो उनका तैयार माल होता है उसके भी उनको दाम अच्छे मिले। कहाँ? विकसित देशों में बेचने के लिए। इनके लिए ये सभी व्यवस्था होनी चाहिए। इसलिए जी सतहत्तर संगठन को संगठित किया गया था। किसके लिए? विकासशील देशों के लिए। आज हमारा 4th lesson complete होता है और आज आपका होमवर्क होगा, आप कोई 5 स्मॉल क्वेश्चन फ्रेम करेंगे। और थैंक यू स्टूडेंट्स। और आगे हम अगली वीडियो में इसके जो क्वेश्चन आंसर है वो करवाएंगे और जितना जो मैंने पढ़ाया है वो उसको रीड करोगे और लर्न करोगे। Thank you students, have a nice day. घर पर रहें, सुरक्षित रहें।
Have a nice.